Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज हम इस वीडियो में comfortable short umbrella Baju banana सीखेंगे बहुत ही इजी तरीके से। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखें। तो ये हमारा आर्म होल्स है, इसमें हम umbrella Baju लगाना सीखेंगे। तो देखिए इसमें हमें स्लिप्स बनानी है और ये हमारा फैब्रिक है ब्लाउज़ का ही। तो सबसे पहले देखिए हमें मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग इस तरीके से फैब्रिक को रखना है। तो यहाँ पर देखिए हमें टू लेयर में फैब्रिक को रखना है। तो फ्रेंड्स हम साथ में दोनों जो बाजू होती है उनकी कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें सोलह इंची लंबाई में ले लेना है और सोलह ही इंची लेना है हमें चौड़ाई में। तो देखिए लंबाई चौड़ाई बराबर ले लेनी है। अब इसके बाद इस तरीके से इसको फोल्ड कर देना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद एक बार और फोल्ड कर देना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, जो सेंटर वाला हिस्सा होता है वहाँ से मेज़र करना है। तो यहाँ पर हमें सात इंची पर मार्जिन कर लेना है। अब सेंटर वाले हिस्से से भी सात इंची पर मार्जिन कर लेना है। सात इंची पर मार्जिन करते हुए इस तरीके से एक सर्कल बना लेना है। अब इसके बाद कट कर देना है एक्स्ट्रा फैब्रिक को। कट करने के बाद इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारी दो लेयर हैं, यानी कि दोनों स्लिप्स के लिए। अब देखिए इसके बाद हमें क्या करना है, जो आर्म होल्स होता है तो आप किसी भी ब्लाउज़ का आर्म होल्स इस तरीके से पहले मेज़र कर ले और उसके बाद ही कट करें आर्म होल्स को। तो यहाँ पर देखिए हमारा टोटल कितना दस इंची है, तो हमें दस इंच के अकॉर्डिंग ही कटिंग करना है आर्म होल्स की। तो पहले सबसे पहले देखिए जो सर्कल है उसका सेंटर हिस्सा ले लेना है, यानी यहाँ पर हमारा सात इंची सर्कल था सेंटर हिस्सा, तो सेंटर में एक मार्जिन कर लेनी है। मार्जिन करने के बाद देखिए जो हमने टेन इंची आर्म होल्स लिया था उसका हाफ ले लेना है, यानी पाँच इंची। जो सेंटर में मार्जिन किया था उससे हमें इस तरीके से हाफ इंच पर मार्जिन कर लेना है। इसके बाद एक बार और मार्जिन करना है, यानी पाँच इंच का हाफ इंच लेना है, यानी पाँच इंच का हाफ इंच पर मार्जिन कर लेना है सेंटर वाले लुक से। इसके बाद देखिए इस तरीके से हमें टू पॉइंट फाइव इंची पर मार्जिन कर लेनी है, जो सेंटर वाला मार्जिन किया था उसी के अकॉर्डिंग। तो इसके बाद देखिए हमारा इस तरीके से एक सर्कल बनकर रेडी हो जाएगा और उसको सभी को अच्छी तरीके से मार्जिन कर लेना है। अब इसके बाद कट कर देना है।
कट हमने अच्छी तरीके से कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर हमें छोटा सा एक कट लगाना है, इससे हमारा जो सेंटर लुक है वो बना रहता है फ्रिल का। अब इसके बाद देखिए इसको अलग-अलग कर लेंगे दोनों फ्रिल्स को। दोनों फ्रिल्स को अलग-अलग करने के बाद हमें स्लिप्स की कर, कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स कई बार क्या होता है short umbrella बाजू में पहनने में प्रॉब्लम आती है, इसलिए आप स्लिप्स भी इसमें अटैच कर सकते हैं, कंफर्टेबल है। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, पाँच इंची की स्लिप्स कट करना है। तो आप पाँच इंची पर मार्क कर लें और दूसरी साइड भी हमें देखिए लगभग तीन इंच पर हम स्लिप्स डाउन करते हैं, दो से ढाई इंची पर भी कर सकते हैं अगर आप छोटी रखना चाहती हैं। और आगे वाली साइड से स्लिप्स राउंड का हाफ इंच ले लें और डेढ़ से दो इंची ले लें एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। अब यहाँ से हमें एक सिंपल लाइनिंग करनी होती है, इसके अकॉर्डिंग हम स्लिप्स की जो मार्जिन है उसको कर लेंगे। अब इसके बाद कट कर देना है स्लिप्स को। स्लिप्स की कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद देखिए हम फ्रिल है उनको अटैच करेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स क्या करना है, हमें पीको करनी होती है तो हम इसके वुड को चेंज करेंगे, मशीन के वुड को। तो देखिए यहाँ पर जो पीको वाला वुड होता है उसको लगा लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने वुड को चेंज करके अटैच कर लिया है और इसकी मार्जिन को भी सेंटर में मिला लेना है सेक्टर को। अब इसका जो आर्महोल्स लेना है, देखिए जो नीचे वाली साइड है वहाँ से कट कर लेना है। कट करने के बाद इसका वन हिस्सा लेना है और वन इंच को हाफ इंच फोल्ड करती हुई इस तरीके से देखिए पीको करना है। तो देखिए फैब्रिक को थोड़ा थोड़ा सा घुमाते जाएंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स आप चाहें तो यहाँ पर सिंपल सिलाई भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन आप इसका लुक ज़्यादा बढ़ाना चाहती हैं तो आप पीको ही करें। और आपके पास अगर मशीन नहीं है तो आप मार्केट में भी अवेलेबल है, आप किसी भी दुकान पर जाकर करवा सकते हैं। तो इसी तरीके से सारे हिस्से में पीको को कंप्लीट कर लेंगे हम। तो फ्रेंड्स दोनों फ्रिल्स पर हमें पीको को कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने दोनों फ्रिल्स पर पीको को अच्छी तरीके से कर लिया है और देखिए ये हमारी स्लिप्स है। तो इसका आगे वाला हिस्सा मैंने पहले से ही फोल्ड कर लिया है।
लगभग डेढ़ इंची। अब इसके बाद देखिए बोट को हटा देंगे और जो हमारा सिंपल बोट है उसको लगा लेना है। अब हम देखिए यहाँ पर सीखेंगे किस तरीके से हमें अटैच करना होता है फ्रिल्स को और स्लिप्स को। तो पहले आर्म होल्स का सेंटर हिस्सा लेंगे और उसके बाद स्लिप्स का हाफ, यानी जो सेंटर हिस्सा लेते हैं उसे लेना है। सबसे पहले हमें फ्रिल्स को रखना है और उसके बाद रखना है स्लिप्स को, और उसके बाद दोनों को इस तरीके से बराबर इस तरीके से पकड़ते हुए और अटैच कर लेना है। देखिए सारे हिस्से में अच्छी तरीके से हम अटैच कर लेंगे स्लिप्स को और फ्रिल को। तो देखिए इस तरीके से हमारी जो स्लिप्स और फ्रिल दोनों हैं वो लगकर रेडी हो गई है। अब इसके बाद फ्रेंड्स हमें इसमें फिटिंग डालनी होती है। तो देखिए हम इस तरीके से फिटिंग को डालेंगे। नीचे वाली साइड दोनों पार्ट्स का हाँ अपोजिट वाला हिस्सा लेना है और इस तरीके से देखिए फ्रिल को फिट कर लेना है। अब दूसरी वाली फ्रिल को भी सेम इसी तरीके से अटैच कर लेंगे और स्लिप्स को। तो देखिए हमारी स्लिप्स और फ्रिल लगकर रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये comfortable short umbrella Baju कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।